सो ये है मेरे पास OnePlus Nord 2। काफ़ी डिमांड आई थी इसके कैमरा टेस्ट की। रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का मोनो और 32 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको सेल्फी कैमरा दिया हुआ है। काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे इसका कैमरा टेस्ट के लिए, तो लेकर आ गया हूँ आपके लिए कैमरा टेस्ट। वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। साथ ही साथ Oppo Reno 6 के साथ भी कैमरा कंपैरिजन किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। करेंगे 50 मेगापिक्सल के मेन लेंस वाले फोटो से, तो यहाँ पर जूम करने के बाद आप देख सकते हो फुल जूम कर दिया है, उसके बाद ये क्वालिटी आ रही है, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है 50 मेगापिक्सल्स पे। उसके बाद आप नाइट में भी अगर आप फ़ोटोज़ लेते हैं नॉर्मल मोड में या नाइट मोड में, मैंने नाइट मोड भी चेक किया, काफ़ी अच्छी डिटेल्स ये दे देता है नाइट मोड में भी। पहले हम लोग डे की बात करेंगे। कलर सेचुरेशन इसका अच्छा है, मतलब 60-70% तक तो नेचुरल लेता ही है। थोड़ा सा कलर सेचुरेशन आपको देखने को मिल सकता है, जो कि फ़ोटो को अच्छा ही बनाता है, आपको ख़राब नहीं दिखेगा। लेकिन ओवर सेचुरेशन नहीं चाहिए तो एक अलग बात है, बट डिटेल वाली फ़ोटो ये काफ़ी अच्छी ले लेता है। ये भी 50 मेगापिक्सल पे लिया हुआ है फ़ोटो, तो डिटेल्स इसने काफ़ी अच्छे कैप्चर की है। नाइट मोड्स की मैं आपसे बाद में बात करूँगा। इंडोर लाइट कंडीशन में भी अगर आप सेल्फी लेते हैं तो अच्छी खासी सेल्फी आप यहाँ पे ले सकते हो, डिटेल देख सकते हो, एज डिटेक्शन यहाँ पे देख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। 32 मेगापिक्सल का इसका सेल्फी कैमरा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर काफ़ी अच्छा इसने मेंटेन किया हुआ है डिटेल्स। कुछ छोटे मोटे आप फूल के लेते हैं, फ्लावर्स के लेते हैं, पत्तियों का लेते हैं, तो एज डिटेक्शन हुआ या बुके दिया हुआ है। नॉर्मल मोड में इसने अच्छा बुके मेंटेन किया है। थोड़ा सा ऑटो फोकस की प्रॉब्लम मुझे देखने को मिली थी, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा कहाँ पर। और ये एक और पोर्ट्रेट शॉट यहाँ पर आप देख सकते हो, तो डिटेल्स और एज डिटेक्शन इसका काफ़ी अच्छा है, नो डाउट। और काफ़ी डिस्टेंस से भी आप फोटो ले सकते हो और बढ़िया फोटो आती है। साथ ही साथ इसमें 2x तक भी आप पोर्ट्रेट में जूम कर सकते हो, ये मुझे एक अच्छी चीज़ लगी। ये भी एक 50 मेगापिक्सल का सैम्पल है। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ 50 मेगापिक्सल क्योंकि आपका जो मेन लेंस है वो 50 मेगापिक्सल का है। तो जब भी आपको हाई डिटेल फ़ोटोज़ चाहिए तो आप 50 मेगापिक्सल पर ही लीजिए, डिटेल अच्छी आती है, फ़ोटो भी शार्प आती है। उसके बाद जूम वगैरह की बात करें, ये 5x का फ़ोटो है, तो जूम पर भी अच्छी खासी डिटेल ये मेंटेन कर लेता है, कोई प्रॉब्लम भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी 5x का फ़ोटो है, तो कलर्स या डिटेल आप देखोगे तो बहुत अच्छी मेंटेन रख रहा है। इंडोर सेल्फी अच्छी आ जाती है, ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये 10x zoom वाला फ़ोटो है, काफ़ी अच्छा इसने मेंटेन किया डिटेल, कोई भी ज़्यादा स्मशी नहीं हुआ है फ़ोटो। डिटेल्स आप प्रॉपर देख सकते हो, कोई लेटर्स लिखे हुए हैं, टेक्स्ट लिखा है तो आप पढ़ सकते हो। ये 1x का फ़ोटो है। सेल्फी में बात करें पोर्ट्रेट्स की, तो बुके फ्लेयर पोर्ट्रेट जब आप ऑन करेंगे तो इस तरह से कुछ एज डिडक्शन और जो बुके है वो इस तरह से दिखता है। ये पेड़ पे जो कुछ पानी था या जो भी छोटी छोटी लाइट्स होती है इसको बहुत अच्छे से ब्लर करता है। साथ ही साथ डिटेल भी आप देखोगे तो मास्क का जो टेक्सचर है वो भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ओवरऑल सेल्फी इसमें बेटर ही देखने को मिल रही है, डिटेल्स वगैरह इसमें प्रॉपर आ रही है। तो क्वालिटी वाइज नो कॉम्प्रोमाइज़, अच्छी चीज़ है। कुछ पोर्ट्रेट्स और है, अभी वेदर थोड़ा सा बारिश वाला हो रहा है इसलिए थोड़े से डार्क फोटोज़ आपको देखने को मिल रहे हैं, otherwise camera quality is good. ये 108 MP तक का ऑप्शन इसमें हाई रिजोल्यूशन नाम से इसमें फंक्शन दिया हुआ है, उस पर आप लेते हैं तो बहुत अच्छी फ़ोटोज़ यहाँ पर आपको डिटेल वाली देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा फटता है फ़ोटो हल्का सा, उसको आप फटना नहीं बोल सकते हैं, थोड़ा सा ब्लर हो रहा है बस, ये आप बोल सकते हैं, लेकिन ओवरऑल बेटर आती है क्वालिटी। ज़्यादा जूम कर सकते हो और ज़्यादा क्वालिटी आप इसमें ले सकते हो, तो ये एक अच्छी चीज़ है। कुछ और पोर्ट्रेट्स मैंने लिए हुए हैं, तो ओवरऑल पोर्ट्रेट्स तो मुझे अच्छे लगे हैं। जूम टेस्ट भी मैं आपको बताऊंगा। थोड़ी सी लाइट कंडीशन अच्छी होती या सन होता तो थोड़ी और फोटोज़ बढ़िया आती, तो उसका आप उसको वेदर के हिसाब से ही कंपेयर कीजिएगा। ये कुछ नाइट के सैम्पल्स है, नाइट मोड में भी इसने काफ़ी अच्छा काम किया, जैसा कि आप देख सकते हो। एज रिडक्शन इसमें प्रॉपर हुआ है, जबकि ये बिना पोर्ट्रेट के लिया हुआ है। पर्सनली मुझे तो पसंद आया, टेक्सचर वगैरह नाइट में भी इसने अच्छे से मेंटेन किया हुआ है और डिटेल्स भी इसने बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं करी है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। ये अल्ट्रा वाइड का सिंपल है, ये सिंपल इसलिए लिया ताकि इसमें कलर सेचुरेशन और जो HDR range है वो पता चल सके, तो काफ़ी अच्छा इसने मेंटेन किया हुआ है, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है। शायद आप भी जज कर पा रहे होंगे। ये वाला भी फ़ोटो आप देख सकते हो, जूम पर लिया हुआ है। HDR range की बात करें, मेन लेंस है तो वो भी काफ़ी अच्छी है, कलर्स बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं होते। एक और नाइट मोड का सिंपल है, नाइट मोड तो मुझे इसका पर्सनली पसंद आया है, अच्छी डिटेल्स इसने मेंटेन की है नाइट के हिसाब से। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो डिटेल्स वगैरह प्रॉपर यहाँ पर मेंटेन की है। ये नॉर्मल मोड का फोटो था और इसके पहले जो दिखा था वो नाइट मोड था, तो डिफरेंस आपके सामने। ये भी एक नाइट मोड का सिंपल है। सेल्फी में पोर्ट्रेट्स की बात करें, डिटेल्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी यहाँ पर आती है। आप खुद भी प्रीजज कर पाएंगे इसको जब आप यूज़ करेंगे तब। बहुत सारे सैम्पल्स हमने लिए हैं, चाहे वो पोर्ट्रेट्स हो, क्योंकि जनरली पोर्ट्रेट्स में मैंने देखा है लेंस थोड़ा छोटा होता है तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आती, साथ ही साथ पिक्सल्स भी छोटे दिखते हैं, लेकिन इसमें यहाँ पर इसने काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया है, ये मुझे पर्सनली पसंद आया। और 32 मेगापिक्सल की डिटेल की बात करें तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर डिटेल देखने को मिल जाएगी आपको, मुझे तो पर्सनली पसंद आई है। और बात करें यहाँ पर जूम वगैरह की तो ठीक ठाक मेंटेन किया है इसने ओवरऑल। कलर सेचुरेशन, कलर वगैरह इसके काफ़ी अच्छे आते हैं, कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पर आप कुछ और भी सैंपल देख सकते हो, night mode, normal mode, dynamic range, shadow वगैरह अच्छे से मेंटेन कर लेता है। ये मुझे पर्सनली पसंद आया। कलर सेचुरेशन इसका अच्छा है, बुके फ्लेयर अच्छा है इसका, और पास में कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको भी क्लियर रखता है, बुके अच्छा देता है आपको बैकग्राउंड में। ये 10x का फोटो है, 10x पे तो ऑब्वियसली फटना ही है पिक्सल, बट ओवरऑल अगर कुछ लिखा हुआ है या कोई सब्जेक्ट है तो आप उसको देख सकते हो, पहचान सकते हो, बस इतना इसमें 10x दिया हुआ है। बाकी ओवरऑल बढ़िया है, सेल्फी में पोर्ट्रेट्स अच्छे आते हैं। एज रिडक्शन के लिए मैंने ये वाला फ़ोटो लिया था, तो आप इसको भी जज कर सकते हो कि कितना अच्छा यहाँ पर इसने सैंपल दिया हुआ है। कुछ पोर्ट्रेट्स और देख सकते हो आप। यहाँ पर मैंने सभी तरह की चीज़ें टेस्ट की, वीडियो भी टेस्ट की, तो वीडियो भी आगे आने वाले 4K पर, 1080p 60 FPS पर। अगर आप फोटोग्राफी करते हैं तो उस हिसाब से अच्छा है, नॉर्मल लेवल पे तो बढ़िया फ़ोन है, पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसका रेनो 6 के साथ कंपैरिजन भी किया है तो वो भी आप देख सकते हो। अभी जैसे मैंने आपको बता दिया कि पोर्ट्रेट में जूम भी है तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो नॉर्मल है, 1x पे लिया हुआ, और अब जो सिंपल आएगा वो भी मैं आपको दिखा दूँगा, 2x पे लिया हुआ। ये थोड़ा सा अलग फ़ोटो है, ये जो फोटो लिया हुआ है अल्ट्रा वाइड पे लिया हुआ है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर अल्ट्रा वाइड पे भी इसने मेंटेन की है डिटेल्स, और जूम करने के बाद भी चीज़ें पिक्सल्स फटते नहीं है। ये रहा वो 2x का फ़ोटो। तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। एक DSLR level जैसा आपको बुके और डिटेल्स देखने को मिल जाती है। चलिए वीडियो की बात करते हैं। वीडियो क्वालिटी की बात करें तो सबसे पहले हम स्टेबलाइजेशन चेक करते हैं कि कितना स्टेबल वीडियोस बनते हैं। तो सेल्फी और बैक कैमरा दोनों में ही स्टेबिलिटी यहाँ पर आपको दी हुई है, और 1080p 60 FPS तक आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं और फ्रंट में आप 1080p तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। बुके फ्लेयर पोर्ट्रेट की बात करें तो बैक और फ्रंट दोनों ही कैमराज में दिया हुआ है, और क्या क्वालिटी और क्या रिजल्ट आता है आप स्क्रीन पर देख सकते हो। DSLR level की क्वालिटी आपको दिखती है। ये मैंने नाइट में चेक किया है तो नाइट में भी इसमें जो फ्लेयर्स होती है लाइट वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखती है। एक अट्रैक्टिव बैकग्राउंड आपको ये बनाकर दे देता है, काफ़ी अच्छा फीचर है। ये AI highlight और नॉर्मल मोड का वीडियो है। लेफ्ट साइड में नॉर्मल और राइट साइड में AI highlight video. Slow motion की बात करें तो यहाँ पर आप स्लो मोशन भी देख सकते हो, ठीक ठाक स्लो मोशन है, फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलता और क्वालिटी मेंटेन रखता है, ब्लर नहीं कर रहा है ऑब्जेक्ट्स को। आप पत्तियों वगैरह को देख सकते हो। डुअल व्यू वीडियो भी इसमें दिया हुआ है और वीडियो में आपको स्टेबिलिटी भी दिख जाएगी, क्योंकि जनरली मेन कैमरे से अगर लेते हैं तो स्टेबिलिटी अच्छी आती है, डुअल व्यू वीडियो में थोड़ा सा कम आता है, बट इसमें अच्छे से मेंटेन किया इसने। HDR range वगैरह भी अच्छे से मेंटेन। तो ये था कैमरा टेस्ट, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for.